इस कारिक्रम के पुन्यार जग है अड़मो नित्धान नमू टित्दान अड़मो आयरि आनम् नमो आयरिया नमो उवज्जाया नमो उवज्जाया हर मो लोए सव अशाहून नमो उवज्जाया नमो उवज्जाया सौवपावपनाश्रिनो मंगलाणम् चे सब्बेशिम् पढ़ेमं ओ मंगलम् पढ़ेमं ओ इन्हां बेलम् आज बात भकतामर की करने की थी लेकिन अभी मुझे ध्यान आया कि आज अस्टमी है और सास्तर कारों के अनुशार अस्टमी के दिन किसी गंत की सिरुवात करना हो चीत नहीं इसलिए अब आज और कल दो दिन और इंतजार करा के परसु से भकतामर की बात आप सब के बीच आईए लेकिन अच कुछ बातें जरूर करने का मन है हम लोग अक्सर दूसरों से सवाल पूछते हैं पर आज कुछ सवाल सुद से पूछने की कोशिश करना चाहिए चार सवाल जिसे हर मनुश्य को अपने मन से पूछना चाहिए क्या मिला क्यों मिला किस लिए मिला और मैं क्या कर रहा हूँ पहला सवाल क्या मिला बोलो कभी हिसाब लगाया मेरे पास क्या क्या है कभी लगाया सबने अपने अपनी परीश संपत्तियों का आकलन तो किया ही होगा मेरे पास इतना धन है इतना बैभाव है इतनी संपत्तियां यह सब मेरे असेट्स है इतना मेरा बैंक बैलेंस है यह चीजे तो है यह जो आप रोज आखते हो लेकिन इन सब के पहले हमें देखना चाहिए कि क्या मिला तो हमें मानों जन्म मिला बोलो जीवन मिला कभी इस पर बिचार करते हैं हमें नरभाव मिला बाकी चीजे तो जो तुमारे देखने में आ रही है तुम उसका आकलन भी करते हो उसकी सुरक्षा का प्रियत्न भी करते हो उसके संबर्धन की भी कोशिश करते हो उन सब के प्रतिशजगता दिखती है लेकिन यह जो मानों जीवन मिला है यह अलब भलाब है ऐसा कभी प्रतिश हुआ यह दुरलब जीवन है ऐसी अनभुती कभी हुए और मानों जीवन ही नहीं मिला मानों जीवन पाकर अच्छा सरीर मिला कास अभी रश्ट प्रश्ट सरीर के धारी होने की जगा अगर अंग हीन होते बिकलांग कहलाते बिक्रतांग होते तो हमारा क्या होता सड़क चलते हैं ऐसे लोग दिखाई पड़ते हैं की नहीं उनको देख करके कभी मन में आता है एक मनुष मैं हूँ और एक मनुष ये है आज मैं मनुष होकर के भी पूर्ण सक्षमता से जीवन जी रहा हूँ और ये मनुष्य होकर के भी लाचारी और बेबसी से जीवन काट रहें अंतर है स्वस्त सरीर की उपलब्धी कोई शाधरन घटना है अगर हमारे सरीर में किसी भी प्रकार की कोई डिसेबिलीटी होती सक्षम होते है हो ना इस अर्थ में भगवान बलो और अच्छा सरीर ही नहीं मिला अच्छा परिवार भी मिला है भरा पूरा परिवार है पर कभी तुम्हें अपने परिवार का महत्त समझ में आया परिवार का मुल जानना है तो उसको देखो जिनका परिवार बिनस्ट हो गया विखर गया कोरोना के दोर में कई अनात हुए उन्हें पता लगता है कि परिवार क्या होता है तुम्हें एक अच्छा परिवार मिला और बोलो अच्छा सरीर पाने के लिए तुमने कोई प्रयत ने किया क्या अच्छा परिवार के लिए तुमने कोई प्रयत ने किया क्या ये मानो जन्म पाने के लिए भी तुमने अभी प्रतक्ष में कोई प्रयत ने किया क्या इस सब सहज रूप से जीवन में प्राप्त हो रहे हैं हुए है इसकी भी प्रताल करेंगे हम थोड़ी देर बाद पिर धन संपन्नता मिले आज तुभारे पास किसी चीजी की कमी नहीं है थोड़े से प्रयास से बड़े बड़े लाब प्राप्त कर लेते हो बहुत से ऐसे लोग भी हैं जिनके पास दो जून की रोटी की भी विवस्था नहीं है खाने को रोटी नहीं पहनने को बस्त्र नहीं रहने को मकान नहीं हर चीज में लाचार और बेबश कई तो ऐसे भी धीन हीन है जो दूसरों से भी मांग कर अपना गुजर वसर करने को बाद है हो इस अर्थ में समर्थ फिर अच्छी बुद्धी मिली पढ़े लिखे समझदार हो सबक पर कई मंद बुद्धी दिखते हैं उनको देखो और सोचो उनकी जिगा मैं होता तो मेरा क्या होता और कई दुरुबुद्धी भी दिखते हैं जिनकी बुद्धी उल्टी ही चलती है और ऐसे दुरुबुद्धी से खशित लोग उटपटांग हरकते करके अपने जीवन को विनस्ट करते हैं है भागे साली और इसके साथ अच्छा संसकार मिला जिसके परणाम सरूप एक शब्भ नागरी की तरह जी रहे हो तास ऐसा नहीं होता आवारा अपरादी लुच्चे लफंगे की भाती जीवन जीते और यहां बैठने की जिगा सीख्चों के अंदर होते हैं यह सब जीवन की उपलब्दियां हैं हैं की नहीं बोलो है क्या मिला बहुत कुछ मिला मिला की नहीं मिला क्यों मिला अपने आप किसी की किरपा से बोलो हां पुन्न के प्रताप से मिला है ना किस से मिला पुन्न के प्रताप से मिला पुन्न ने हमें यह सब सारे अनकूल संयोग दिये कभी लगता है कि मैं प्रबल पुन्न का धनी हूँ और मुझे मेरे पुन्न के योग से यह सारी अनकूलताएं प्राप्त हुई है कभी लगता है कोई बेश कीमती वस्तू उची कीमत देकर आप खरीदते हो या पाते हो तो इस वस्तू को बड़े जतन से संभाल कर रखते हो रखते हो कि नहीं इस संपूर जीमन और जीवन के साथ सुलब अनकूल संयोगों को फुकट में पाए हो क्या बोलो उची कीमत चुका करके पाए हो तो इसे संभाल कर रखना है या यूहीं गवाना है हमें ये तै करना है जिस वेक्ति को इसका अभास होता है कि ये साहज उपलब्दी नहीं इसके पीछे मेंने बड़ी कीमत चुकाई है वेक्ति अपने आप अपने जीवन के प्रती जागरुक हो जाता है और जिसे इसका मुलबोध नहीं होता वो लाप परवाहा बन जाता है हर वेक्ति को नित अपने बिसे में ये बिचार करना चाहिए कि मुझे जो कुछ भी अनकूल स्योग मिले हैं क्यों मिले हैं पन्ने के योग से मिले न तब किस लिए मिले मौज मस्ती के लिए राग रंग के लिए भोग बिलास के लिए किस के लिए मिले किस लिए ये सब पाए ये जो सारे योग मिले है इनका सही प्रियोग करने के लिए मिले इन सब को पाकर कि मुझे एक आउसर के रूप में मिले है मैं इनका सदुप योग करूं ये मेरी प्रासमिकता होनी चाहिए पर क्या हो रहा है प्रियोग की जगा भो क्या हो रहा है प्रियोग की जगा भो संत कहते जीवन में उपलब्द अनकूल सयोगों का उपयोग करो उपभोग नहीं अगर तुम्हारी बिवेक बुद्धी जागरित होगी तो तुम इनका उपयोग करोगे और जो बिवेक बुद्धी से सुन होंगे वे केवल उपभोग करेंगे ये उपयोग के लिए मिले हैं उपभोग के लिए नहीं ये अपने अंदर बठाईए और इनका उपयोग कीजिए उपभोग से बचिए मनुस्य जीवन को कड़ भी तुम भी की तरह कहा गया है तुम भी समझते नहीं लोकी कद्दू अगर अस सूख जाए तो उसको तुम भी कहते हैं उस तुम भी को कोई खाले तो फूट पाईजन हो जाए लेकिन उस तुम भी के सारे बड़े बड़े नदी नाले को तैर कर पार किया जा सकता है तो संत कहते हैं ये जीवन कड़ भी तुम भी के समान है इसका उपभोग करोगे तो मर जाओगे और उपयोग करोगे तो तर जाओगे इसलिए उप्योग करो उप्भोग नहीं उप्योग क्या है जिस पुन्य के परिणाम सरूप ये उपलब्दिया पाए हो उस पुन्य की वृद्धी करो उसका भोग नहीं पुन्य के भोग में पाप की वृद्धी होती है और पुन्य फल के त्याग में पुन्य की वृद्धी होती है तुम जितना पुन्य को भोगोगे उतना पाप बढ़ेगा और पुन्य के फलों का जितना त्याग करोगे उतना पुन्य बढ़ेगा मराज बात समझ में नहीं आ रही है अभी समझाए देता हूँ पुन्य के फल सरूप्त में जो भी साधन सामगरी मिली है इनके भोग में क्या करोगे है मौज मस्ती भोग विलास ये पाप है की नहीं तो पुन्य के फल को भोगने में जो मौज मस्ती है जो भोग विलास है इसमें पाप है की नहीं तो पुन्य के फल को भोगने में पाप होता है इसलिए हमारी संस्क्ति पुन्य के फल को भोगने की जगा पुन्य के फल को त्यागने की बात सिखाती अपते हां तपष्यां करते है इसलिए कि भोजन नी मिले उप्वास कर लो नहीं भोजन सुलब होने पर भी भोजन का त्याग स्करो यह उप्वास है पुनि के फ्लसरू पसारे अनुकूल सयोग मिले हैं और यून के भोग को पाप का कारण मानते हैं उनसे बचो इसी का नाम त्याग है इसी का नाम तप है और इसी का नाम सैयम है और त्याग तप सैयम ही धर्म है बोलो कि धर रुजान है तुम लोग धर्म भी करते हो ना तो त्याग तप सैयम के लिए कम बहुत कम लोग होते हैं जो हम लोगों के पास आते हैं और कहते हैं महराज धर्म बृद्धी का आशिर बात दो ज्यादा तर तो महराज ऐसा आशिर बात दो कि दुकान धंदा अच्छे से चले घर परिवार बढ़िया चलते रहे सब कुछ ठीक ठाक चलता रहे अरे उपर से ठीक ठाक भीतर से फुट पाथ भीतर की हालत को ठीक करो उसको समालोगे तो बाहर का अपने आप समल जाएगा बाहर माला माल और भीतर कंगाल अपने जो जिस पुन्न के परिणाम सरूप इन सारे सुब सहियों को को प्राप्त किये हो उस पुन्न को प्रगाळ बनाने की कोशिच कीजिए पुन्न को भोगने की जिगाप पुन्न को संचित करने की कोशिच कीजिए अब आप बताईए एक सवाल करता हूँ आप ये तो मानते हो कि इस सारे संयों पुन्न के परिणाम सरूप मिले यानि पुन्न ने दिये अब किशी ने राम लाल से रुप्या लिया और शाम लाल को दे दे जबकि राम लाल शाम लाल दोनों एक दूसरे के भी रोधी और राम लाल से रुप्या लिया और शाम लाल को देने जाए ऐसा बेक्ती दुबारा राम लाल के पास आएगा तो राम लाल उसका स्वागत करेगा क्या बोलो क्या करेगा एड़ो भूलो तो धक्का मारके भगा देगा तो पुन्य राम लाल है पुन्य ने तुमें ये सारे अनकूर संयोग दिये और तुम उन सारे संयोग को शाम लाल रूप पाप को लगा दिया अब दुबारा उस रामलाल के पह जाओगे कहें कि जा बिटा वही जा तुझे शामलाल प्री है न तो वही रहा तुझे पाप प्री है तो तु पापी बना है तो पाप का फल भी भुगतना पड़ेगा मैंने बनाया तुझे समराड था सम्राट बना कर भेजा था पर तुझे मैं रास नहीं आया तुझे वो भिकारी पाप रास आया जा अब उसके ही पाँ जा अब भिकारी बन तेरी इसके लावा और कोई गत नहीं जो वेक्ति अपने संचित पन्नकाद रुपयोग करते हैं उनका आरजित पाप पतन कराता है अब लोग इस बात को अपने जहन में बिठा लिजे ये सच है कि संचित पुन्न तुमारा बहुत प्रगाड है तबी ये सारी सामगरी तुम्हें प्राप्त होई है लेकिन संचित की तुलना में अरजित का क्या हाल है बैलेंस इट देखो ओपनिंग बैलेंस क्या है और बरतमान की स्थित्री क्या है ट्रांजिक्शन तो खूब चल रहा है टर्नोवर भी ठीक है प्राफेट माइनस में क्यों एक लक्ष बना करके चलिए कि जितना मैं अरजित लेकर आया हूँ उस से कहीं ज़्यादा अरजित करके जाना है यही जीवन के उपलब्दी होगी जितना संचित लेकर आया उस से ज़्यादा अरजित करके जाना अपना लक्ष बनाईए राजी हैं आप लोग अरजित करना है तो फिर जिसको अभी तक अरजित कर रखा है न उसको बिशर्जित करना सुरू करो जिसको अभी तक अरजित कर रखा है उसे बिशर्जित करना सुरू करो लेकिन उस अरजित के मोहों में तुम अपने पुन्न को बिशर्जित कर देते हो पाप को संचित कर लेते हो लेकिन जिसे अरजित करना चाहिए उससे वन्चित रह जाते हो सही लक्ष है जब तक सही लक्ष नहीं बनता तब तक यथार्थ पुरसार्थ भी नहीं जगता लक्ष बनाओ पुरसार्थ जगाओ यह की बनाओ कि मुझे किवल इही भाव को नहीं देखना मुझे भाव भाव को समारना है अपने जीवन को ट्याग मैं स्प मैं और सैयम मैं बनाना है चीजों का भोग नहीं परिचाख करना है इन भोगों में रखा भी कुछ नहीं है सिवाए आकुलता के ये परिशान करने वाले का रख है उल जाने वाले का रख है आतुर बनाने के हे तु है दुख की योनी है इन से मुझे बिमुक होना है मुड़ना है और अपने जीवन की दिशा को ठीक करना ये लक्ष बनाएए पंच तंत्र की एक बड़ी पुरानी कहानी है एक संत अपने ध्याने में निमग न थे एक खबड़ाया हुआ चुहा उनके चरनों में पहुचा त्राही माम त्राही माम त्राही माम गुर्दे बचाओ संत अपनी समाधी से बाहर आए क्या बात है वच्ष गुर्दे वो बिल्ली मेरे पीछे पड़ी भी है आप बचा दो तुझे बिल्ली से डर है जा मैं आशिरवाद देता हूँ मार जारो भव बिल्ली बन जाओ उन संत को वाक सिद्धी थी और मार जारो भव बोलते ही वो चुहा बिल्ली की शक्ल में परिवर्थित हो गया दो रोज बाद वही बिल्ली घबड़ा भी आई कुर्दे बचाईए क्या हो गया बलो कुत्ता मेरे पिछे लगा है चल तेरे को कुत्ते से खतरा है जा स्वानों भव कुत्ता बन जाओ देखते ही देखते मिल्ली की जिगा कुत्ता प्रकट हो गया हब ते भरमाद वही कुत्ता है अबलो कुत्ता क्या बन गया जहां जाता हूं दुर दुराया जाता हूं अब बच्चे लोग पत्थर डेलाम फेकते रहते आप तो मुझे मुक्ती दिलाओ और क्या करो जंगल का हिरन बना दो जाओ म्रिको भाव वो हिरन बन गया है और एक दिर वही हिंग हिरन हापता कापता उन संत के चर्णों में आया का गुर देव रक्षा करो रक्षा करो बचाओ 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 क्या हो गया वो सेर पीछे लगाया है चल तुझे सेर से खत्रा है मैं तुझे सेर बना देता हूँ म्रिकेंद्रो भाव सेर बन जाओ हिरन ने सेर का रूप धारन कर लिया अब हिरन सेर क्या बना उसकी बुद्धी भी वैसी हो गई एक रोज वो हिरन सेर सोसता है इन संतों का क्या ठिकाना जो मुझे चुहे से सेर बना सकता है वो सेर से चुहा भी बना सकता है कहीं नाराज हो जाए और फिर मुझे चुहा बना दे तो मेरी तो वही दुरुगती होगी क्यों ना हो अभी मैं सेर हूँ इस बुढ़े को रास्ते से अलग कर दूँ इसका काम तमाम कर दूँ फिर क्या होगा हमेशा के लिए सेर बना फिरूँगा और इस विचार से प्रेरित होकर वह संत के समक्ष गया संत के समक्ष गया और उन पर जबटा मारने ही को था कि संत ने उसके मनों भाओं को ताल दिया और फट से कहा पुनर मुष को भाओ पुनर मुष को भाओ फिर चुहा बन जाओ कहते ही वो सेर चुहा बन गया कहानी आप लोगों को मजेदार लगी लगी की नहीं लगी एक बार जोर से बजा दो सुनी भी होगे बच्वन की कहानी है यह पंच्तंत्र की कहानी है पर यह कहानी किसी और की नहीं यह कहानी हमारी तुमारी सब की है यह है क्या हमारा जीवन चुहे की तरह पुन रूप संत की कृपा से बढ़ते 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 हमने निर्टन जैसी सेड़ की पृष्थ कर लिए सेड़ जैसी निर्टन को प्राप्थ कर लिया अब जिस पुन्य के परिनाम सरू हमने अपने जीवन में ये अपलबधिया पाई उसी पुन्य को खाने को वैठो गए तो वापस नरक निगोद जाने को तयार होना पड़ेगा और कोई रास्ता और कोई विकल्प बचेगा ही नहीं तो जिसके फल सरूप तुमने ये सब पाया उसको ही भोगने में लग जाओगे तो पतन अवस्चम भावी है ये बाद मानस में अंकित करिए इसलिए जीवन में जो धन है अच्छे साधन है और अनुकूल सामगरी है इसका पाप में प्रियोग कम से कम कीजिए परमार्थ में अधिक से अधिक उप्योग कीजिए सद उप्योग हो दुर उप्योग नहीं इतनी सी समझ अंतर मन में बैठ जाए जीवन की दिशा बदल जाएगे अरे क्या है आप तो आपके पास है ना आज कर क्या एक चलन आ गया क्या क्रेडिट कार्ट से चाहे जो ले लो है ना उंगली तो चला नहीं है पर भया अभी तो अच्छा लग रहा है ओडर करने में फटा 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 अरे अपी दो मिनट में चीज़े आ जाती देखिए तो सही आप बाद में बाद में क्या होगा क्रेडिट कार्ट से तुम पेमेंट तो कर रहे हो लेकिन जाकिस के गाट कर आ रहा है तो जितना जा रहा है उतना आ रहा है कि नहीं ये भी तो देखो भया एक दिन डब्बा गोल हो जाएगा और फिर सब बाते धरी रह जाएगे तो डब्बा गोल नहों दुबारा हमें ऐसी सित्ली का सामना करने की नौबत ना आए ऐसा भाव और प्रियतनत तभी होगा जब हम खुद के प्रती जाग रूख होंगे ये सवाल अपने मन से निम्मित पूछिए क्या मिला क्यों मिला किसलिए मिला और मैं कर क्या रहा हूँ अगर डारेक्शन उलता होगा तो परिणाम भी उलता ही निकलेगा वसे कोई सम्हाल नहीं सकता इसलिए सही दिशा में बढ़िए ताकि सही परिणाम आए हम लोगों के साथ एक सबसे बड़ी कमजूरी है कि पाप करने के कारियों में तो पूरी ताकत लगा देते हैं प्रिगाल रुची के साथ पाप करते हैं और थोड़ा बहुत धर्म का काम कर लिए तो अपने आपको कृतार से महसूस कर लेते हैं मानो हमने अपने जीवन में बहुत बड़ा जंग जीत ली नहीं थोड़े में काम नहीं चलने वाला पूरे में ही परिणाम निकलेगा आज सब अनुकूल है कल अनुकूले नहीं होगा अक्बर ने बीर बर से एक बिचित्र सवाब रखा बोला एक काम करो दो अपके लाव दो तपके लाव और दो अपके न तपके लाव आपको बोलूँगा क्या करोगा दो अपके दो तपके दो अपके न तपके लाव जित्र सवाब था पर बीरिबल तो बीरिबल था तो भीरिबल था ठीक है जहां पना है मैं दरबार में हजिर कर दूँगा ठीक अगले दिन गया दो सेठ को दो साधू को और दो भिकारी को लाके खड़ा कर दिया दो सेठ दो साधू और दो भिकारी इनको क्यों खड़ा किया यह जो सेठ दिख रहे न है यह अपके हैं इनका ठाट आज के लिए है इसके अलावा कुछ नहीं इनका ठाट केवल आज के लिए है कल के लिए नहीं सब भोग लेंगे फिर भिकारी बन जाएंगे